Hello everyone, welcome to study I Q. और study iq के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बेस्ट थाउजेंड Current Affairs जैन से जून मंथ के, और आज हम डिस्कस करेंगे सेट नंबर फोर, जिसको लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो, आगे बढ़ते हैं अपने सेशन की तरफ। आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं। These are my social media handles and Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के ऊपर अपने exam पेपर, डाउट वगैरह आप मुझे सेंड कर सकते हैं। और प्लस ये है मेरे दो पेड कोर्सेज जो study iq app के ऊपर आते हैं। एक आता है ten thousand M C U course और एक आता है जी एस कोर्स, जिसको परचेज करने की लास्ट डे है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई। अगर आप जी एस कोर्स परचेज करते हैं, ये हमारा थियरी कोर्स है और इसके अंदर जो है आपको V I P five hundred coupon code लगाना पड़ेगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। और जनरल अवेयरनेस का ten thousand M C Q course है, आप ये भी परचेज कर सकते हैं। ये ई एम आई के ऊपर भी अवेलेबल है, अवेलेबल है और आपकी लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई। और डेली क्लासेस Timing मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको कन्फ्यूज़न कोई ना हो। और ये हमारी डेली की क्लास की Current Affairs हमारी चार बजे ही रहेगी। आ, मैंने एक दो दिन पहले जो है नौ बजे क्लास ली थी, लेकिन अब हमेशा हमारी जो है चार बजे ही क्लास रहेगी, नौ बजे नहीं होगी। और जीएस थियरी की क्लास होगी डेढ़ बजे और जीएस एमसीक्यू क्लास होगी साढ़े पाँच बजे। तो इन चीज़ों को आप फॉलो कीजिए और यही चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो पहला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, ISRO has signed a pact with Indian Institute of Astrophysics to establish an optical telescope under which project. यानी कि इसरो ने एक जो है साइन किया है, पैक्ट साइन किया है किसके साथ, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के साथ। और इन्होंने कौन सा टेलीस्कोप बनाने की बात करी है कि और समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, और इन्होंने बात करी है नेत्रा, नेत्रा टेलीस्कोप बनाने की बात करी है। Option A is the correct answer, A option. और अभी आप कुछ इसरो के लिए क्वेश्चन बताएंगे। इसरो ने अभी जो है पहला ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर बनाया है और ये कहाँ पे बनाया है, कर्नाटक के अंदर, ह्यूमन फ्लाइट सेंटर। इसरो ने, इसरो जो है अनमैन्ड गगनयान जो हमारा मिशन जाएगा उसके अंदर जो है लेडी रोबोट जाएगी, उसका नाम क्या है, that is called Vyom Mitra. क्या, व्योम मित्रा। फटाफट आंसर देने हैं आप लोगों को। कौन सी ऐसी सैटेलाइट है जो इसरो द्वारा लॉन्च करी गई दो हज़ार बीस में, पहली सैटेलाइट थी वो, तो वो सैटेलाइट थी हमारी G sat thirty, G sat thirty. Indian Institute of Astrophysics जो है उसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, that is in the Bangalore, that is in the Bangalore. ISRO's academic regional centre, यानी कि लोकल लेवल के ऊपर आपका academic research, academic regional centre बनाया है, ये कहाँ पे है, कर्नाटक के अंदर। क्योंकि इसरो जो है, इसरो के हेडक्वार्टर भी कहाँ पे हैं, कर्नाटक के अंदर हैं। और इसरो की फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जो बना कब था, पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को। और जो इसके हेडक्वार्टर अगेन आपके इसरो के हेडक्वार्टर is Bengaluru, Karnataka. और बेंगलुरु और बेंगलुरु को हम स्पेस सिटी भी कहते हैं। के सिवान जो हैं इनके, that is the chairperson of the ISRO. तो ये आपके डिफरेंट क्वेश्चंस हैं।
Uttar Pradesh government will build Shaheed Ashfaqullah Khan zoological garden in which city? Uttar Pradesh सरकार जो है किस शहर में शहीद अशफाकुल्ला खान प्राणी प्राणी उद्यान का निर्माण करेगी? तो ये कहाँ पे निर्माण होगा? That is in the Lucknow, sorry that is in the Gorakhpur, not Lucknow, Gorakhpur. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अभी मैं आपको बताता हूँ कि एक जो है एक जो है आपकी उत्तर प्रदेश के साथ ही जो लिंक करती हैं, जैसे एक दामिनी, दामिनी एक जो है हेल्पलाइन नंबर था जो किसने लॉन्च किया था? उत्तर प्रदेश ने, for the women helpline, women safety. And Uttar Pradesh जो है पहली ऐसी स्टेट है जिसने शॉर्टलिस्ट किया था सिटीजन्स को फॉर द सिटीजनशिप, नागरिकता के लिए जो है आपको शॉर्टलिस्ट किया गया था उत्तर प्रदेश ने। और एक हमने अभी डिस्कस किया था लास्ट क्लास में मिशन वृक्षारोपण, वृक्षारोपण जो है जो समिट था आपका मिशन वृक्षारोपण जो था 2020 का, वो कहाँ पे था? उत्तर प्रदेश के अंदर लॉन्च किया गया था। और unified, unified driving licence, unified driving licence जो है प्रोवाइड किसके द्वारा किया गया था? अगेन उत्तर प्रदेश द्वारा, यूपी द्वारा किया गया था। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option, Gorakhpur. Which state is going to conduct its maiden snow leopard survey? यानी कि हिम तेंदुआ सर्वे जो किया जा रहा है ये कौन सा राज्य करने वाला है? तो ये राज्य करने वाला है कौन सा? उत्तराखंड। बी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। उत्तराखंड की अगर मैं बात करता हूं तो उत्तराखंड ने अभी जो है पहला लाइकन पार्क भी जो है बताया था, और कांवड़ मेला, जो कांवड़ मेला होता है वो इन्होंने अबॉलिश किया। और पहली ऐसी स्टेट जो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर लैंड लीजिंग पॉलिसी जो है देगी, एग्रीकल्चर लैंड लीज के ऊपर देना, तो वो भी उत्तराखंड करेगी। और यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है स्नो लिपर्ड। स्नो लिपर्ड जो है लद्दाख के अंदर बड़ा फेमस है जी, that is in the Hemis national park. Hemis national park के अंदर बहुत फेमस है Hemis national park, that is in the Ladakh. Super important question है ये वाले। तो answer is B option, Uttarakhand is the correct answer. Which of the following organisation has propose to set up farmers innovation fund? किस संगठन ने किसान इनोवेशन फंड स्थापित किया है इनमें से? ये इनोवेशन फंड जो है ये इनोवेशन नई नई चीज़ों को अपनाने के लिए और कृषि के अंदर जो है नई नई चीज़ें लेके आने के लिए यूज़ किया जाएगा। और ये फंड जो स्थापित किया है that is in the Indian Council of Agriculture Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। डी ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बन जाएगा, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन। अभी आपको मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा आपसे, आप इसको बताना है कि कौन सा जो अवार्ड है जो नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 स्टेट्स के प्रोग्रेसिव फार्मर्स को दिया था, तो वो कौन सा अवार्ड था? दैट इज कृषि कर्मान, कृषि कर्मान, ठीक है, कृषि कर्मन, ये अवार्ड दिया गया था, 21 स्टेट्स को दिया गया था बाय द नरेंद्र मोदी। नाबार्ड और कौन मिलके जो है फार्मर फ्रेंडली टेक बनाने की बात कर रहा है, और ये आईआईटी है एक्चुअली, ये है आईआईटी मंडी। आईआईटी मंडी के साथ जो है नाबार्ड मिलके क्या बनाएगा? Farmer friendly tech.
बलराम स्कीम जो है वो कौन सी स्टेट ने लॉन्च करी थी जिसके अंदर एग्रीकल्चर क्रेडिट दिया जाएगा 1040 crore to the landless farmer. ये कौन सी स्टेट है? उड़ीसा। अगर आपको चीज़ें याद होंगी ना, मैंने प्रीवियस लेक्चर के अंदर भी कहीं ना कहीं ये कुछ ना कुछ मैंने इसके बारे में बोला है, उड़ीसा। नेक्स्ट, कौन सी जो है, कौन सी वीडियो कॉन्फ्रेंस थी जो, जो एक साथ लेके आई फार्मर्स को according across the country by the NABARD. NABARD ने कौन सी वीडियो कॉन्फ्रेंस करी थी जिसके कारण जो है सारे फार्मर्स इकट्ठा आए थे, और ये वीडियो कॉन्फ्रेंस का नाम है digital Chaupal. Digital Chaupal is the correct one. Digital Chaupal video conference, super important. Which among the following has been included in the Shanghai Cooperation Organization 8 wonders of SCO list? निम्नलिखित में से किसे शंघाई सहयोग संगठन के 8 आश्चर्यों की एससीओ सूची में शामिल किया गया है? तो 8 wonder of SCO Shanghai Cooperation Organisation कौन सा जो है स्तूप इन्होंने आ, किया है? That is statue of unity, एकता की पूर्ति। Answer is A option is the correct answer, A option. और ए कहाँ पे है? इंडिया में। Again statue unity that is the Vallabh Bhai Patel की मूर्त। अभी आपको 8 में बता देता हूँ, इंडिया की तरफ से स्टैचू ऑफ यूनिटी है, कजाकिस्तान में the archaeological landscape of Tamgale, China the Daming imperial palace complex, Kyrgyzstan lake Issyk Kul, Pakistan the great Mughals heritage at Lahore, Russia the golden ring cities, Tajikistan the palace of Nowruz, Uzbekistan the Poi Kalon complex. तो ये आपके 8 आपके जो है हेरिटेज साइट्स हैं by the SCO Shanghai Cooperation Organisation. और एससीओ के जो हेडक्वार्टर हैं that is in the Beijing, Beijing China के अंदर हैं, बीजिंग चाइना के अंदर, सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है। अभी आपको मैं पिक्चर्स दिखा देता हूं। तो ये 8 वंडर्स हैं जो एससीओ ने दिए हैं, ये आपको याद रखने हैं। तो this is the statue of unity जो इंडिया का है। चलिए जी, which state has signed a MOU with the IUCN to the red list orchids? Orchids और ऑर्चिड्स के लिए जो है किस जो है किसके साथ जो है एमओयू साइन किया आईयूसीएन ने, तो वो कौन सी स्टेट है? That is the Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh के अंदर जो है सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो है ऑर्चिड्स हैं, ऑर्किड्स हैं देखने को मिलते हैं। Answer is B option, Arunachal Pradesh. और अरुणाचल प्रदेश की जो स्टेट असेंबली है उन्होंने नया लोगो बनाया, that is called foxtail orchids. Foxtail orchid, super important again, foxtail orchids. और IUCN that is International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ग्लैंड स्विट्जरलैंड के अंदर हैं, ग्लैंड स्विट्जरलैंड के अंदर हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और रेड लिस्ट भी यही बताता है, और रेड लिस्ट में हम दोनों स्पीशीज़ को काउंट करते हैं, प्लांट्स और एनिमल कैटेगरी दोनों को। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा।
China has operationalized the world's largest radio telescope with a diameter of a half a kilometre. What is the name of this telescope? China ने जो है आधा किलोमीटर व्यास के, ये देखो कितना बड़ा टेलीस्कोप बनाया है इन्होंने, आधा किलोमीटर व्यास का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप का संचालन किया है। ये इस दूरबीन का नाम क्या है? इस दूरबीन का नाम है FAST. Answer is D option. D option is the correct answer. और ये फास्ट की फुल फॉर्म क्या है? That is 500 metre aperture spherical radio telescope. दोबारा बता देता हूँ, 500 metre aperture spherical radio telescope. तो this is the FAST, super important. ये जो है आपका हाफ ए किलोमीटर दूर है। अभी क्वेश्चन बताएंगे आप, इसरो और किसने मिलके एक ऑप्टिकल टेलीस्कोप बनाया है, किस मिशन का, ताकि जो है जितनी भी इंडियन स्पेस एसेट्स की जो भी सैटेलाइट्स हैं, उनकी डेब्रीज हैं और उनको जो भी उनसे होने वाले हजार्ड्स हैं उससे हम पता कर सकें। इसरो ने अभी हमने डिस्कस भी किया था, इसरो ने मिला है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के साथ मिलके। एस्ट्रोफिजिक्स के साथ मिलके कौन सा प्रोजेक्ट बनाया है, टेलीस्कोप बनाया है, that is Netra. नेत्रा अभी हमने डिस्कस किया था पहला क्वेश्चन ही। तो नेक्स्ट है जी, ISRO second launch portal in कौन से जिले के अंदर, शहर के अंदर, सिटी के अंदर, to launch small satellite launch vehicle. छोटे जो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है इसको करने के लिए इसरो ने कहाँ पे अपना लॉन्च पैड जो है लॉन्च किया है, that is in the, that is in the Thoothukudi, that is in the Thoothukudi, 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 ठीक है, Thoothukudi is in the Tamil Nadu. Super important, answer is Thoothukudi, Tamil Nadu. Which bank will provide a loan of USD 88 million dollar of Assam Inland Water Transport Project? Assam ने जो है जल परिवहन परियोजना के लिए किस बैंक के साथ 88 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण देगा, मतलब कौन देगा? तो ये देंगे वर्ल्ड बैंक। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer, World Bank. और वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? वॉशिंगटन के अंदर हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि वर्ल्ड बैंक के जो चीफ हैं उनका नाम बताइए, जो उनके हेड हैं नाम बताएंगे आप मुझे। और नेक्स्ट देखते हैं, और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जो इंडिया है, इंडिया है जो वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके उन्होंने अटल भूजल योजना के लिए कितना पैसा दिया है ताकि अपना जो ग्राउंड वाटर है उसको मैनेज किया जा सके। इंडिया और वर्ल्ड बैंक मिलके कितना लोन प्रोवाइड कर रहे हैं? 450 मिलियन, 450 मिलियन जो है लोन प्रोवाइड किया जा रहा है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने कितना पैसा दिया किस स्टेट को ताकि वो अपने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है कर सके। AIIB ने जो पैसा दिया that is three billion, three billion dollar जो है यूएस डॉलर प्रोवाइड किए, और ये किस स्टेट को दिया गया? आंध्रा स्टेट को दिया गया, आंध्र प्रदेश को दिया गया। Asian development bank, Asian development bank जिसे आप कहते हैं मनीला हेडक्वार्टर है इनके, और वर्ल्ड बैंक मिलके कितने पैसे दे रहा है ताकि जो आपके ब्लैक स्पॉट्स हैं और जो जितने भी ब्लैक स्पॉट्स हैं और रोड सेफ्टी के लिए हम बात कर सकें। तो ये पैसा कितना दिया जा रहा है? 7,000 करोड़ रुपया, 7,000 करोड़।
एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक कितना लोन देगा इंडिया को ताकि गवर्नमेंट जो है वो स्ट्रेंथन हो जाए, जो कोविड नाइन्टीन से जो होने वाला एडवर्स इंपैक्ट है पुअर्स के ऊपर और हाउस होल्ड्स के ऊपर वो बचाया जा सके। ये कितना लोन दिया जाएगा? ये दिया जाएगा 750 मिलियन यूएस डॉलर, 750 मिलियन यूएस डॉलर। सारे आंसर डॉलर्स में हैं, लेकिन सिर्फ ये 7000 करोड़ वाला ऑप्शन में है, बाकी मिलियंस में ही है, बिलियंस मिलियन जो भी ऑप्शन में है, ठीक है, डॉलर्स में है। तो ये है जी साढ़े सात सौ मिलियन यूएस डॉलर जो कोविड नाइन्टीन के लिए दिया गया है। Next, who will be conferred with the twenty ninth Saraswati Samman? उन्नीसवां जो उनतीसवां सरस्वती सम्मान जो है वो किसे सम्मानित किया जाएगा? वो किया जाएगा that is Vasudev Mohi. Answer is A option, Vasudev Mohi को। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, आप याद रखेंगे। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी अवार्ड 2020 ये किसको मिला था? ये असम के सीएम को मिला था, सर्बानंदा सोनोवाल को, सर्बानंदा सोनोवाल को, सर्बानंदा सोनोवाल, ठीक है, ये असम के सीएम हैं। Dada Saheb Phalke award for the short documentary Chi Lupu, Chi Lupu के लिए किसको मिला है? That is the Kezang, that is the just a second, हाँ, that is Kezang, Kezang, K E Z A N G, Kezang D Thongdok, Kezang D Thongdok, इनको मिला है शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए। Top publicist award in the global humanitarian award 2020, global humanitarian award 2020 के लिए टॉप पब्लिसिस्ट का अवार्ड जो मिला है that is the Sachin Awasthi, Sachin Awasthi को ये अवार्ड मिला है, Sachin Awasthi. Von Karman award, von Karman award जो है इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स का किसको मिला है? ये मिला है इसरो के चेयरपर्सन दैट इज के सिवान को, के सिवान को ये अवार्ड मिला है। सारे याद रखने हैं आपको अवार्ड जितने भी हुए हैं। Next question, which cricketer was named as the captain of ICC ODI and test team of the year? Picture से ही आपको पता लग गया होगा, that is Virat Kohli. Virat Kohli को आईसीसी की ओडीआई और टेस्ट टीमों के कप्तान के रूप में नाम जो है नामित किया गया है विराट कोहली को। Answer is C option. अभी मैं आपको बता दूं कि जैसे एशिया कप होने वाला है, Asia cup, Asia cricket cup जो होने वाला है 2021 का, वो कहाँ पे होगा? श्रीलंका के अंदर। श्रीलंका के अंदर जो है जो चार्जेस चल रहे थे कि 2011 की फिक्सिंग के लिए, वो इनसे हटा लिए गए हैं। और अगर हम बात करें क्रिकेट क्रिकेट के लिए ऊपर साउथ अफ्रीका में अभी रिसेंटली बात करी थी जो उनका एनुअल अवार्ड होता है men's cricketer of the year, तो वो किसको दिया गया था? क्विंटन डिकॉक को। क्विंटन डिकॉक मेरे फेवरेट हैं, ये विकेट कीपर मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्विंटन डिकॉक, ठीक है। और उसके बाद जो है BCCI, BCCI president, BCCI president कौन है हमारे? Board of control for cricket in India, that is Sourav Ganguly. और इनके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? That is the Mumbai, Maharashtra के अंदर। और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था अभी किसको? That is the Rohit Sharma को, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। और रोहित शर्मा ने अभी जो है हैदराबाद के अंदर जो है हैदराबाद इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की जो है लॉन्च किया था उन्होंने। Answer is C option, Virat Kohli.
अब ये तो मैंने आपको क्वेश्चन बता ही दिए हैं सारे के सारे, ठीक है। बीसीसीआई प्रेसिडेंट, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड वगैरह सारी चीज़ें। चलिए जी, defence minister Rajnath Singh has dedicated to the nation nation which number K N Vajra self propelled howitzer gun. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राष्ट्र को के नाइन वज्र स्वचालित होवित्जर तोप समर्पित की है? ये कौन से नंबर की जो है तोप है और पूरे देश को सौंपी है इन्होंने? That is the fifty first. इक्यानवी जो है ये इक्यावन, इक्यावन जो है ये आपकी दैट इज़ द गन है जो हमारे देश को प्रोवाइड की गई है। आंसर इज़ ए ऑप्शन. और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो कुछ क्वेश्चंस हैं ये आपको बताना है जो हमारे जो मिशंस के लिए हैं। भारत डायनामिक लिमिटेड और D R D O, D R, D R D L, very very important, D R D O की लेबोरेटरी, ठीक है, उन्होंने साइन किया है एक लाइसेंस एग्रीमेंट ताकि वो अपनी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे किस वेपन सिस्टम को, ये करेंगे आकाश मिसाइल वेपन सिस्टम को, very important, Akash missile weapon system को। पेपर में क्वेश्चन ये आएगा कि डीआरडीओ के साथ मिलकर किसने किया, तो उसका आंसर आ जाएगा भारत डायनामिक लिमिटेड। या ऐसे पूछा जा सकता है भारत डायनामिक लिमिटेड ने किस लेबोरेटरी के साथ, तो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट लेबोरेटरी के साथ आकाश मिसाइल। और डीआरडीओ के जो चीफ हैं that is called Satish Reddy, Satish Reddy, और New Delhi is the headquarter. K four ballistic missile test fired at, K four ballistic missile जो टेस्ट फायर करी गई कहाँ पे, आंध्र प्रदेश के अंदर टेस्ट फायर करी गई। Dash five day coastal security exercise by the Indian Navy, कौन सी जो है एक्सरसाइज है पाँच दिन की जो कोस्टल एक्सरसाइज करी गई इंडियन नेवी द्वारा, दैट इज कॉल्ड माटला अभियान। माटला अभियान जो है किया गया, पाँच दिन का ये प्रोग्राम था माटला अभियान। नेक्स्ट, डिफेंस एक्सपो 2020 ये कब हुआ था? डिफेंस एक्सपो 2020 ये हुआ था लखनऊ में। Defence expo that is in the Lucknow. The second Tejas Express which was recently flagged off connects Mumbai and which city? Tejas Express जो है हाल ही में हरी झंडी दिखाई गई, ये मुंबई को किस शहर से जोड़ती है? ये मुंबई को जोड़ती है that is the Mumbai and Mumbai and Mumbai and Mumbai and which city, ये पूछ रहा है Mumbai and Ahmedabad. Answer is B option is the correct answer, B option. और अगर मैं बात करूं कि ये सेकंड तेजस थी that is Mumbai and Ahmedabad. अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट तेजस, पहली तेजस जो जो लॉन्च करी गई थी वो कनेक्ट करती थी लखनऊ और न्यू दिल्ली, लखनऊ और न्यू दिल्ली को ये कनेक्ट करती थी। This is important one. अभी जो है आंध्र प्रदेश ने, आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश गुंटूर डिस्ट्रिक्ट से जो हमारी ड्राई चिलीज़ हैं, ड्राई चिलीज़ वो कहाँ पे जाने वाली हैं? बांग्लादेश के अंदर जाने वाली हैं। पहली स्पेशल पार्सल ट्रेन चलाई गई। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में दो आपकी जो है ट्रेन्स हैं, दैट इज़ मैत्री एक्सप्रेस, मैंने आपको पहले भी बताया था, और Bandhan express, these are the trains, ये आपको पता होना चाहिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer.
चलिए जी, Who has been conferred with the Order of Australia honour? Order of Australia सम्मान के साथ किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है that is Kiran Mazumdar Shaw. Answer is D option, Kiran Mazumdar Shaw को अपॉइंट किया गया है। ठीक है, ये कन्फर किया गया है, इनको मिला है किरण मजूमदार शाह। अभी कुछ, अ, जो क्वेश्चन है आपको बताने हैं। Professor P C Mahalanobis award in official statistics for life time achievement, ये किसको मिला है? ये मिला है सी रंगराजन को, सी रंगराजन को। डायना अवार्ड 2020 का जो उन्होंने ह्यूमैनिटेरियन वर्क किया है रैग पिकर्स दिल्ली के अंदर, तो वो किसको मिला है? फ्रेया ठुकराल को, <clears throat> फ्रेया ठुकराल को। और black entertainment television 2020 humanitarian award ये pop singer that is Beyonce, Beyonce को मिला है। रिचर्ड हॉकिन अवार्ड ये किसको मिला है? जावेद अख्तर को, जावेद अख्तर को मिला है। वेरी इंपॉर्टेंट, जावेद अख्तर को। India will buy S four hundred air defence missile system from which country? ये कहाँ से परचेज करेगी S four hundred air defence missile? ये करेगी रशिया से। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। और एस फोर्टी एयर मिसाइल के जो डिजाइनर हैं उनका नाम पूछा जा सकता है आपको, Almaz Antey, Almaz Antey is the name. और def-, defence manufacturing hub, defence manufacturing hub जो है वो उत्तर प्रदेश में है। Answer is C option, Russia. National Informatics Centre has set up the Centre of Excellence in Blockchain Technology in which city? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने किस शहर में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में सेंटर ऑफ एक्सेलेंस की स्थापना करी है? तो ये स्थापना करी है कहाँ पे? बेंगलुरु के अंदर। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बन जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि बेंगलुरु एक ऐसा शहर है जहां पे आपकी वर्ल्ड की सबसे वर्स्ट ट्रैफिक देखने को मिली थी, वर्स्ट ट्रैफिक, ठीक है। और Bengaluru is again headquarter of ISRO. Bengaluru के अंदर देखा गया highest number of digital transaction देखने को आपको मिली, सबसे ज़्यादा पैसा इलेक्ट्रॉनिकली यहाँ पे गया। Who has become the fastest Indian spinner to take hundred cricket, uh, uh, 100 wickets in ODI, one day international cricket? तो किसको मिला है जी 100 विकेट्स? तो ये मिली है कुलदीप यादव को। आंसर इसका क्या बनेगा? A option is the correct answer, Kuldeep Yadav. Fiftieth World Economic Forum annual meeting will be held in which city? ये हमेशा मैक्सिमम ईसी में ही होती है, दैट इज, uh, विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक गांठ जो होती है वो होती है दावोस के अंदर। आंसर क्या बनेगा? C option, Davos, that is in the Switzerland. And World Economic Forum के हेडक्वार्टर जो हैं that is in the Cologny, Cologny Switzerland, Cologny Switzerland के अंदर होते हैं इसके हेडक्वार्टर, ठीक है। और कुछ हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन के अगर पूछा तो न्यूयॉर्क के अंदर हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अगर पूछा तो जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के पूछा तो अगेन जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हैं।
When is the world immunization day observed in India? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस जो होता है ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 19 January को। D option is the correct answer. January के अंदर एक दो दिन और याद कर लो, 12 January जो होता है that is the national youth day. National youth day होता है युवा दिवस, नेशनल यूथ डे। और वोटर्स डे कब होता है? 25 January को, वोट देने का दिवस, voters day, very very important, ठीक है। और हिंदी डे, हिंदी डे कब होता है? That is the Jan 10 को, 10 January को। और आर्मी डे 15 January को, आर्मी डे 15 January को। This is important. D option is the correct answer. Who was elected as the president of the archery association of India? तीरंदाजी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है अर्जुन मुंडा। ए ऑप्शन क्या बनेगा? Right answer. Tribal affair minister Arjun Munda, very very important, archery association of India. Who will appointed as a new vice chief of army staff? नए सेनाध्यक्ष के रूप में किसे, उप उप सेनाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है एस के सैनी को, एस के सैनी को। डी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अभी एक जो है आर्मी डे हुआ था, मैंने अभी आपको बताया था 15 January को होता है, और इसमें पहली विमेन जो अपॉइंट की गई थी that is Tania Shergill, super important, Tania Shergill. आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए 26 January की परेड के अंदर जो लेडी थी उनका नाम क्या था, ठीक है। और अगर हम बात करें आर्मी स्टाफ की, ये तो वाइस चीफ हो गए। अगर आपसे चीफ पूछा, आर्मी स्टाफ की जो चीफ है उनका नाम क्या है? That is general Manoj Mukund, general Manoj Mukund है इनका नाम, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और दैट्स इट. अच्छा एक चीज़ और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ए के फोर्टी सेवन होती है, उसकी जो बुलेट लगती है, लगती है जी बिल्कुल लगती है, तो उसके हेलमेट, अगर हम कहें कि हेलमेट हमारा बुलेट प्रूफ है ए के फोर्टी सेवन से, वो अभी किसने जो है इसका निर्माण किया था? अनूप मिश्रा, अनूप मिश्रा जी ने इनका निर्माण किया था और ये आर्मी के मेजर थे। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर इसमें क्या बनेगा? S K Saini. Which of the following places Z Morh tunnel will be constructed? कहाँ पे जो है जेड मोर टनल का निर्माण किया गया है? तो ये जो है आपकी ये वाली टनल है और ये कहाँ पे है? That is in the Jammu and Kashmir. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अभी जम्मू कश्मीर के अंदर जो है वतन को जानो, वतन को जानो एक जो है प्रोग्राम था जम्मू कश्मीर के अंदर, लद्दाख के अंदर, ताकि आपके जो जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एरिया में जाएं और जम्मू कश्मीर को पहचानें। ये जो है फ्लैग ऑफ किसने किया था? Jammu Kashmir adviser of Jammu Kashmir adviser to the lieutenant governor that is Farooq Khan. Farooq Khan को जो है, फारूक खान ने इसको लॉन्च किया था, वेरी इंपॉर्टेंट। और अभी जो है six national ice national ice stock sports हुआ था, आइस स्टॉक स्पोर्ट्स हुआ था, उसके अंदर टॉप गोल्ड किसने जीता है? Again that is in the Jammu Kashmir. और अभी एक जो है रेलवे लिंक चल रहा है बानीहाल से कटड़ा तक, बानीहाल से कटड़ा तक एक रे, रेल लिंक चल रहा है, 2022 तक ये कंप्लीट हो जाएगा, 2022 तक। Answer is C option, Jammu and Kashmir.
In a first in India, the State Election Commission of which state will be using facial recognition app in a bid, in a bid to counter, to counter impersonation by the voters. Bharat में पहली बार किस राज्य का राज्य निर्वाचन आयोग मतदाताओं द्वारा प्रतिरूपण का मुकाबला करने के लिए चेहरे की पहचान ऐप का उपयोग करेगा? मतलब पहली बार जो है एक ऐप है जिसके फे-, चेहरा पहचाना जाएगा और वो कौन सी स्टेट के अंदर जो है पहली बार की जाएगी और ये बात करी जाएगी कहाँ पे, फटाफट बताइए। Yes, that is in the Telangana. Telangana के बात करी गई है। Answer is C option, Telangana is the correct one. Who has won women's singles title at Indonesia badminton master 2020? Indonesia badminton master 2020 में महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है that is Ratchanok, Ratna, it's Ratchanok Intanon. Answer is B option is the correct answer. B option is the correct answer. और हमारी इंडिया की जो फेमस प्लेयर हैं that is PV Sindhu and, uh, that is Saina Nehwal, दो बड़ी फेमस प्लेयर हैं। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, इंडियन ओलंपिक कमेटी ने, इंडियन ओलंपिक कमेटी ने पहला इंडियन जिनका नाम मेंशन किया था अपने, अ, कमेटी के लिए, that is the Pullela Gopichand. Very very important, Pullela Gopichand, जो किसके, अ, जो किसके कोच हैं, that is PV Sindhu ji के। तो ये आपको याद रखना है। और अभी जो है एशिया, अ, टीम चैंपियनशिप हुआ था, एशिया टीम चैंपियनशिप, जिसमें इंडिया का जो, अ, मेडल था that is ब्रॉन्ज। ठीक है, आप मुझे इस कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे एशिया टीम चैंपियनशिप में गोल्ड किसके पास आया था, गोल्ड के बारे में बताइए। Answer is B option. Which city will remain open for 24 hours from January 27? 27 January में से, सा-, 27 जनवरी से कौन सा शहर जो है 24 घंटे खुला रहेगा? और ये 24 घंटे तक खुला रहेगा, that is Mumbai. That is B option, Mumbai is the correct answer, Mumbai. India's first war memorial for animals will come up in which of the following city? Bharat का पहला वॉर मेमोरियल जहां पे आपका, अ, जो है, अ, war memorial for animals, animals के लिए किस शहर में लॉन्च किया जाएगा? ये किया जाएगा मेरठ के अंदर। Answer is D option is the correct answer, Meerut. Which state has made it compulsory for school students to read the preamble to the constitution? Preamble मतलब प्रस्तावना, प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य है, जिसमें लिखा होता है we the people of India, सब चीज़ें लिखी होती हैं। तो ये किस स्टेट ने बोला है? That is the Maharashtra is the correct answer. Maharashtra ने बोला है। Answer is A option. अभी मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट आई थी, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2019 की, जिसके अंदर पहली बार, अ, मतलब जिसके अंदर महाराष्ट्र ने टॉप किया था। ये जस्टिस डिलीवरी बहुत अच्छी जल्दी से करते थे। Clean air, clean air project चला था अभी, क्लीन एयर प्रोजेक्ट, जिसके अंदर जो है उत्तर प्रदेश के दो शहर थे, that is Lucknow and Kanpur, and Maharashtra के दो शहर थे, that is Pune and Nashik. यहाँ की एयर साफ है। और अभी फोर्थ जो है international, fourth international, uh, that is diabetes summit हुआ था, डायबिटीज़ समिट, और वो कहाँ पे हुआ था? पुणे के अंदर, महाराष्ट्र पुणे के अंदर। तो answer is A option.
Which country has recently been declared as a reciprocating territory by India? Reciprocating territory by India जो है पारस्परिक क्षेत्र जो है किसने लॉन्च किया है? That is UAE. Answer is D option, UAE. और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, वियॉन समिट हुआ था, WION global summit, very important. WION global summit था, ये जो है ग्लोबल इश्यूज के लिए है 2020 का। ये हुआ कहाँ पे था? दुबई यूएई के अंदर, दुबई यूएई के अंदर। और पहली कंट्री जो है, फर्स्ट कंट्री जो है आपकी मिशन भेजेगी मार्स के ऊपर, और वो कौन सी है? That is UAE again. और मिशन का नाम क्या है? Hope probe. Hope probe is the name, ठीक है। और यूएई की कैपिटल क्या है? That is Abu Dhabi, और करेंसी है dirham. The country's first e waste clinic has been open in which city? पहला क्लिनिकल ई वेस्ट जो है कहाँ पे लॉन्च किया गया है? भोपाल के अंदर, भोपाल के अंदर। और अभी ई वेस्ट के लिए रिपोर्ट आई थी, सबसे ज़्यादा ई वेस्ट प्रोड्यूस करने वाला जो देश है that is China. China is the first number पे। और पहली बार जो है कौन सी कंट्री बनी साउथ एशिया के अंदर जिसने ई वेस्ट के लिए कानून बनाया? अगेन इंडिया बनी, इंडिया बनी। और पहली ऐसी, पहली ऐसी जो है waste, waste to energy plant जो ई वेस्ट को जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी जो है आपके लाइट डीजल में कन्वर्ट कर देगा 24 घंटों के अंदर अंदर। जितना भी आपका वेस्ट होगा उसको डीजल के अंदर कन्वर्ट करेगा, that is East Coast Railway. East Coast Railway ने ये बात करी है कि वो ई वेस्ट को 24 घंटे के अंदर लाइट डीजल में कन्वर्ट कर देंगे। Answer is C option, Bhopal. Which country is theme country of the international Kolkata book fair 2020? अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला 2020 का थीम देश कौन सा है? तो वो है Russia. Answer is D option, Russia is the correct answer, Russia. Which airport has started women with wheels cab service for the female safety? Women यानी कि महिला, आ, किस हवाई अड्डे पर महिला सुरक्षा के लिए पहियों की टैक्सी सेवा वाली महिलाएँ शुरू की गई हैं? मतलब क्या है, व्हील्स कैब सर्विस जो है शुरू करी गई है वीमेन सेफ्टी के लिए, that is the Indira Gandhi International Airport, that is the Delhi, Indira Gandhi International Airport. और अभी जो है एक यूपी के अंदर जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट घोषित किया गया था, that is Kushinagar airport, very important. Kushinagar airport को जो है स्टेटस मिला था इंटरनेशनल स्टेटस का। और बेस्ट रीजनल जो एयरपोर्ट है जो हमारे इंडिया का और सेंट्रल एशिया का, that is Bengaluru. Bengaluru का जो है बेस्ट रीजनल एयरपोर्ट है। वर्ल्ड का अगर मैं बेस्ट बोलता हूँ, वर्ल्ड का बेस्ट है तो that is Changi, Changi airport जो एक कहाँ पे है? सिंगापुर के अंदर है, सिंगापुर के अंदर है चैंगी एयरपोर्ट जो वर्ल्ड का सबसे, वर्ल्ड का सबसे बेस्ट है। Which has become the first telecom operator in India to facilitate UPI payment through its platform? किसने प्लेटफॉर्म, अपने प्लेटफॉर्म से यूपीआई भुगतान सुविधा की सुविधा देने वाला भारत का दूरसंचार ऑपरेटर कौन सा बना है? That is Reliance Jio. Answer is A option is the correct answer, Reliance Jio.
The Exim Bank has extended USD 35.80 million line of credit to which country for rural electrification? Exim Bank ने ग्रामीण विद्युतीकरण के लिए किस देश को 35.80 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो ये दिया है सूरीनेम ने। Suriname is a correct answer. D option क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा। अभी जो है यूसेड, यूसेड ने जो है 3 मिलियन यूएस डॉलर प्रोवाइड किए हैं इंडिया के पहल प्रोजेक्ट को। पहल प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है, 3 मिलियन डॉलर दिए हैं। अब यूसेड क्या है? United States Agency of International Development, United State Agency of International Development 3 million US dollar दिया है। पहले project is that is partnership for affordable health care access and longevity. दोबारा बा-, बात कर रहा हूँ, partnership for affordable health care access and longevity project, very important, clear. और वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने इंडिया को कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए यूएस 1 बिलियन डॉलर प्रोवाइड किया है, US 1 billion dollar World Bank को। Super important, answer is D, Suriname. World Economic Forum has launched 1 trillion tree initiative to grow, restore and conserve 1 trillion tree across the world by which year? मतलब पूरे वर्ल्ड के अंदर 1 ट्रिलियन ट्री लगाएंगे ताकि आपका जो है इनिशिएटिव को पूरा किया जा सके। तो ये है 2030 तक 1 ट्रिलियन जो है आपका 1 ट्रिलियन ट्री लगाए जाएंगे 2030 तक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी जो है एक इनिशिएटिव था, नेशनल बुक ट्रस्ट ने लॉन्च किया था, नेशनल बुक ट्रस्ट ने लॉन्च किया था, that is hashtag stay home, stay home India with books, stay home India with books, ये हैशटैग था बहुत बड़ा, ठीक है, विद होम। इसमें क्या था कि जो आपके, अ, ये जो है ये हैशटैग लॉन्च किया नेशनल बुक ट्रस्ट ने, और इसमें सिलेक्ट और बेस्ट सेलिंग टाइटल जो है फ्री डाउनलोड्स के लिए आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। आप वो कोई भी बुक वगैरह आप, अ, जो है डाउनलोड करके देख सकते हो। अभी एक प्रगति इनिशिएटिव भी लॉन्च किया गया था, प्रगति इनिशिएटिव। ये प्रगति इनिशिएटिव जो है वो फेसबुक द्वारा लॉन्च किया गया ताकि जो है विमेन एंटरप्रेन्योरशिप को जो है हम बढ़ावा दे सकें इंडिया के अंदर। फेसबुक द्वारा किया गया था Pragati initiative. Which country has minted world's smallest gold coin? सबसे दुनिया का छोटा सिक्का जो है वो कौन सा खनन किया गया था? That is by the Switzerland. Answer is C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा Switzerland. Madhya Pradesh first cargo terminal will come up in which city? Madhya Pradesh का पहला एयर कार्गो टर्मिनल किस शहर में आएगा? That is in the Bhopal. Bhopal में आएगा first cargo terminal. Answer is B option is a correct answer. और अभी एक आपको बताता हूं, मध्य प्रदेश के अंदर नमस्ते ओरछा फेस्टिवल, नमस्ते ओरछा फेस्टिवल भी आपको पता होना चाहिए, that is in the Madhya Pradesh, जिसके अंदर जो है स्टेट कल्चर के इनिशिएटिव अपॉर्चुनिटीज को जो है बढ़ावा दिया जाएगा। एक था kill corona campaign, kill corona campaign भी जो है मध्य प्रदेश में लॉन्च करी गई। और पहला शहर जो सैनिटाइज किया जाएगा प्रॉपर तरीके से ड्रोन से, तो वो भी मध्य प्रदेश का शहर है, that is Indore. Indore जो है सबसे, अ, जो है सैनिटाइज किया जाएगा ड्रोन्स की मदद से। Answer is B option Bhopal.
Kobe Bryant who has been killed in helicopter crash was associated with which sport? Kobe Bryant का जो है हाल ही में देहांत हो गया हेलीकॉप्टर में दुर्घटना होने के कारण, ये किस खेल के साथ संबंधित थे? ये बास्केटबॉल प्लेयर थे। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option. और ये कहाँ के प्लेयर थे? अमेरिकन, अमेरिकन प्लेयर थे। Answer is D option. Government of India and World Bank has signed a USD 210 million loan agreement agri business and rural transformation project of which state? Bharat सरकार और विश्व बैंक ने किस राज्य के दो सौ बीस, दो सौ दस मिलियन डॉलर के ऋण समझौते कृषि व्यवसाय और ग्रामीण परिवर्तन परियोजना पर हस्ताक्षर किए? मतलब आपका जो है बिजनेस बढ़ाएंगे एग्रीकल्चर का और गांव को ट्रांसफॉर्म करेंगे, तो ये किसने किसके साथ एग्रीमेंट किया? That is with the Maharashtra. Answer is D option. D option is the correct answer. अभी जो है एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, अ, one point five, one point five billion dollar जो है प्रोवाइड किया है, one point five, अ, one point five billion dollar provide किया है कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए। और एडीबी ने सेम महाराष्ट्र के अंदर जो है पावर सेक्टर के लिए जो लोन प्रोवाइड किया है 346 मिलियन डॉलर प्रोवाइड किए हैं, that is by the Maharashtra, to the Maharashtra for the power sector. Answer is D. Who is the author of Hindi novel Balwa? Balwa के जो हैं, अ, जो, अ, ऑथर हैं उनका नाम बताइए। That is the Mukhtar Abbas Naqvi. Answer is A option. ये जो हैं ऑथर हैं Mukhtar Abbas Naqvi. Answer is A option is the correct answer. Very very important. Which team has become the first team in India in the world to score 5 lakh run in the test cricket? पहली टीम जो है वर्ल्ड की कौन सी बनी है जिसने 5 लाख रन बनाए हैं टेस्ट, अ, क्रिकेट के अंदर? That is the, uh, that is the England. England जो है पहली ऐसी कंट्री बनी है जिसने 5 लाख रन बनाए हैं। England is the correct answer. Which plant has recently awarded at the World Economic Forum annual meeting for being included in the World Economic Forum's Lighthouse Network? हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के लाइट हाउस नेटवर्क में शामिल होने के लिए विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक में किस संयंत्र को सम्मानित किया गया? किस जो है संयंत्र को, यानी कि आपके, अ, जो, अ, लाइट हाउस नेटवर्क है किसको सम्मानित किया गया? That is the Tata Steel. Tata Steel का कलिंग, अ, कलिंग नगर को सब जो है, अ, जो नवाजा गया। Answer is A option. Gul Makai is a film based on life of which person? Gul Makai जो है किस व्यक्ति के जीवन पर आधारित फिल्म है? ये फिल्म है मलाला यूसुफजई के ऊपर। Answer is B option is the correct answer, Malala Yousafzai. अभी जो है एक फिल्म फेस्टिवल था Chitra Bharati, Chitra Bharati film festival important है। चित्रा भारती फिल्म फेस्टिवल जो है कहाँ पे था? अहमदाबाद, सुपर इंपॉर्टेंट अहमदाबाद। और 1917 मूवी है जिसको मिला था बाफ्टा बेस्ट मूवी का award, BAFTA best movie, super important again, ठीक है। Answer is B option.
Which state has launch the Shiv Bhojan scheme? Shiv Bhojan scheme जो है वो किस राज्य ने शुरू करी? तो ये शुरू करी किसने? महाराष्ट्र ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer, Maharashtra ने। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि अभी कुछ चीज़ स्कीम्स और लॉन्च करी गई थी, जैसे कि फॉर एग्जांपल भविष्य, भविष्य सेविंग अकाउंट, भविष्य सेविंग अकाउंट, ये भविष्य सेविंग अकाउंट जो है ये फिनो बैंक ने लॉन्च किया। किस, किस साल के बच्चों के लिए? 10 से 18 साल के बच्चों के लिए भविष्य जो है आपकी सेविंग अकाउंट। और अभी एक चीज़ है जनसेवका, जनसेवका स्कीम जो है लॉन्च करी गई, जिसमें कर्नाटक के अंदर जो है होम डिलीवरी प्रोवाइड करी जाएगी गवर्नमेंट सर्विसेज की। और अभी थर्टींथ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो है एक मीटिंग हुई थी फॉर द माइग्रेटरी स्पीशीज़, कहाँ पे हुई थी? गांधीनगर गुजरात के अंदर, गांधीनगर गुजरात के अंदर। और अभी वन, वन उत्सव, वन उत्सव जो है आपका एट्थ कल्चरल फेयर मनाया गया था, कहाँ पे? गांधीनगर अगेन गुजरात के अंदर। Very important, answer is C option. Which country will be the guest of honour at New Delhi World Book Fair 2022? 2022 का, 2022 का जो है आपका वर्ल्ड बुक फेयर होगा, तो वो कौन सी कंट्री होगी? That is France. Answer is B option is the correct answer, very important. और अगर बात करूं कि इस साल के जो है फोकस लीडर की बात करी जाए तो focus leader that is Mahatma Gandhi. और थीम तो थीम क्या था? Writers writer, writers writer, very very important, writers writer. Who has been taken as the chief executive of Indian Bank Association? IBA के जो हैं इंडियन बैंक एसोसिएशन के चीफ एग्जीक्यूटिव कौन अपॉइंट किए गए हैं? That is Sunil Mehta, very very important, Sunil Mehta is the correct answer. अभी जो है टाटा, टाटा ट्रस्ट के जो हैं सीईओ अपॉइंट किए गए, that is Srinath, Srinath Narasimhan, Srinath Narasimhan को अपॉइंट किया गया टाटा ट्रस्ट के सीईओ। और गो एयर के जो सीईओ कौन है? That is Vinay Dubey, Vinay Dubey, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और that's it, answer is B option. The tableaux of which state has bagged the first prize at the Republic Day parade 2020? किस राज्य की झांकी ने गणतंत्र दिवस परेड 2020 में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया? तो ये प्राप्त किया किसने? असम ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option. असम की झांकी बड़ी फेमस थी। असम के अंदर डांस है Bihu dance, very very important. Kaziranga national park है, ओरांग नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, ध्यान रखना। Answer is D. Which word has been chosen as a Oxford film, Oxford Hindi word of 2019? 2019 का ऑक्सफोर्ड हिंदी वर्ड जो है क्या था? दैट इज संविधान। संविधान इज द संविधान, संविधान। Answer is A option is the correct answer, A option. Which state has pass the resolution to abolish the state legislative council? किस राज्य ने राज्य विधान परिषद को समाप्त करने का प्रस्ताव पारित किया है? ये किया है आंध्र प्रदेश ने। Answer is D option, B option is the correct answer. ये पास किया है रेजोल्यूशन ताकि इसको कैंसिल किया जा सके। और अभी मैं आपको बताऊं कि आंध्र प्रदेश के अंदर जो है खास करके विशाखापट्टनम में एक गैस लीकेज हुई थी प्लांट के अंदर, एलजी पॉलीमर प्लांट के अंदर, एलजी पॉलीमर प्लांट के अंदर वो गैस का नाम पूछा जा सकता है, स्टायरिन गैस, स्टायरिन गैस। और इसका पूरा आ, मतलब लिखा जोखा करने के लिए एक कमेटी बैठी थी, इसका पता करने के लिए, that is called Neeraj Kumar committee, Neeraj Kumar committee बैठी थी। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको पता होना चाहिए कि आंध्र प्रदेश में कौन सी है, that is called it's Kaundinya, Kaundinya wildlife sanctuary. ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश के अंदर, B option. Third edition of global potato conclave is being held in which state? Global potato conclave जो हुआ था आलू के लिए, तो ये कहाँ पे देखने को आपको मिला था? ये देखने को मिला था that is in the Gujarat. Answer इसमें क्या बनेगा? D option, Gujarat is the correct answer. So ये है road map for the better world, ये आपका ग्लोबल पोटैटो कॉन्क्लेव के लिए था। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, गुजरात के लिए जो है स्टार्टअप्स को, स्टार्टअप के को, स्टार्टअप्स को कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए हंड्रेड करोड़ रुपया प्रोवाइड किया गया। और गुजरात के गवर्नर का नाम है आचार्य देवव्रत एंड और सिक्स मेंबर कमेटी बिठाई गई ताकि जो है आपके पोस्ट कोविड, जब कोविड हट जाएगा, पोस्ट कोविड हट, कोविड हट जाएगा, तब एक इकोनॉमी के लिए रिवाइवल के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी बिठाई जाएगी। उसके जो हेड होंगे that is Hasmukh Adhia, Hasmukh Adhia होंगे उनके हेड, सिक्स मेंबर कमेटी के, ध्यान रखना। Indian Railway will run hundred percent on electricity by which year? hundred percent electricity by which year? That is a two thousand twenty four. Answer is B option क्या बनेगा? राइट आंसर बन जाएगा। Who has been elected as a bureau member of the International Union for of Pure and Applied Chemistry for the period twenty to twenty three? मतलब 2020-23 की अवधि के लिए International Union of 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 Pure and Applied Chemistry के ब्यूरो सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है विपुल बहरी साहा को, विपुल बहरी साहा को अपॉइंट किया गया है। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. Union Ministry of the Road Transport and Highway has launched which online portal to monitor road project? तो कौन सा आपका इनिशिएटिव है? That is Gati. Answer is D option. और ये क्या है एक्चुअली गति प्रोजेक्ट, जिसमें आप पता करेंगे कि हाँ कितना जो है आपका दैट इज़ मॉनिटरिंग करेंगे रोड प्रोजेक्ट्स की। और रोड मिनिस्टर जो है हमारे, रोड मिनिस्टर एमएसएमईज के मिनिस्टर कौन है हमारे? नितिन गडकरी जी हैं। और अभी जो है बी एस सिक्स व्हीकल्स के लिए, गाड़ियों के लिए एक डिस्टिंक्ट कलर प्लेट जो है चलेगी। और ये बी एस सिक्स मैंडेट कब होगा? That is from the first April twenty twenty, ये मैंडेट हो चुका है, ठीक है, ये ध्यान रखना। B S six vehicle, road transport and highway minister कौन है? नितिन गडकरी जी। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन, तो ये आपको याद कर लेना है। लेक्चर अच्छा लगा तो अच्छा लाइक करना, शेयर करना, और ये डेली की क्लास टाइमिंग्स हैं, आपको नोट डाउन कर लेनी है। ये हमेशा इस टाइम क्लासेस आएंगी। ये सुबह वाली जो क्लास है कई बार पाँच दस मिनट इधर उधर हो जाती है, कई बार लंबी क्लास हो जाती है, जैसे आज है तो देख लेना। तो अगर लेक्चर अच्छा लगे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। दो पेड कोर्सेज आते हैं मेरे, जी एस कोर्स, और जिसको परचेज करने की लास्ट डे है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई, और दस हज़ार एम सी क्यू कोर्स। आप कैसे करेंगे? study I Q app download करेंगे, बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन होगा तो आप क्लिक करेंगे, आपको कोर्सेज दिख जाएंगे। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.